कैसे हैं मेरे प्यारे भाईयों आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे मैं इस तरह इंट्रो नहीं दे करके एक दूसरा इंट्रो देने जा रहा हूं तो आईए आज हम लोग इस वीडियो में एक नई टॉपिक को सुरुवात करते हैं वे टॉपिक रहेगा एक पाइथागोरस प्रमे आप लोग को जानते हैं पाइथागोरस प्रमे नहीं आता इसलिए इस वीडियो को क्लिक किये हैं क्लिक किए तो वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा अगर वीडियो आपको समझ में आ जाए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना न भूलिएगा तो आईए वीडियो को बीना देर किये बीना बकवास के अमलोग वीडियो को स्टाट करते हैं देखिए ये पाइटा गोरस प्रमे समकोड तिर्भूज में होता है पाइटा गोरस प्रमे का कहाता है समकोड तिर्भूज में जो कर्ण होता है न कर्ण का वर्ग दो भूजाओं के वर्ग के योगफल के बराबर होता है यही पाइथा गोरस प्रमे है जैसे आप सभी को बतला दे कर्ण क्या होता है परपेंडिकुलर यानि लंब क्या होता है अधार क्या होता है यह आप सभी को नहीं मालूम होगा तो आप सभी को बतला दे रहे जाएसे समझी तो आईए एक समकोर तिर्भूज फिगर ड्रॉ करते हैं तो समकोर तिर्भूज देखिए ये हैं दिख रहा होगा आपको ये समकोर तिर्भूज आपके आखों की सामने बहुत अच्छे ढंग से suppose that इसका नाम रख लेते हैं A, B और C दिख रहा है कि समकोर है लग भी रहा है आपको और suppose that ये इसका 90 डिगरी है ये 90 डिगरी का सिंबॉल ही होता है समझे हैं अब देखिए आपको समकोर तिर्भूज में मालूम होनी चाहिए कि किसको कंड बोलते हैं किसको अधार बोलते हैं और किसको लंब बोलते हैं नहीं मालूम यह भी देख लिजिए ये जो 90 डिगरी इसके जस्ट सामने वाली ये साइड जो एसी दिख रहा है ना इसको हम लोग कंड बोलेंगे क्या बोलेंगे कंड हाइपोटेनस हाइपोटेनस इसे बोलेंगे समझे हैं इसको हाइपोटेनस पूलेंगे और यह जो लंब रहता इसको इसको अम लोग लंब पोलते हैं परपेंडीकुलर बोलते हैं क्या बोलते हैं परपेंडीकुलर क्या बोलते हैं इसे हम लोग पर पेंडी कुलर बोलेंगे जो नीचे ये होता इसको अधार बोलते हैं क्या बोलते हैं अधार यानि इसको बोला जाता है बेस समझें ये लंब हुआ ये अधार हुआ ये कर्ण हुआ 90 degree के सामने वाली भूजा को हम लोग क्या काते हैं तो लंब काते हैं और जो लंब 90 degree के सामने वाला कर्ण बोलते हैं जो ये लंब रहता है इसको लंब जो नीचे जिस पर ये लंब खड़ा होता है उसको हम लोग अधार काते हैं यानि उसको हम लोग base कहते हैं, समझें, अब समझें, पाइथागोरस प्रमे क्या दिये थे, पाइथागोरस प्रमे में क्या फर्मूला है, पाइथागोरस प्रमे बोले थे, पाइथागोरस ने, जो कंड का square होता है न, कंड square, लंब के square और अधार के square के योगफल के बराबर होता है अली के अधार केवल कर्ण बराबर लिखना लिखना होगा टो क्या लिखेंगे समझेए इस स्क्वाइर को इस साइट ले जाएंगे तो रूट आ जाता है जो है वही लिख दो तो लिखेंगे लंब का square plus अधार का square समझें उसी तरह हमसे पूछ देगा लंब बराबर क्या होगा इसको भी root के अंदर डालेंगे लंब पूछाए तो अधार की इस side layup तो कर्ण में से अधार घट जाएगा तो लिख सकते हैं कर्ण का square minus किसका अधार का square यह root क्यों चड़ रहा है क्योंकि इधर long square अधार को इस side लाएंगे तो कर्ण का square minus अधार square बचेगा और इस long square को इधर लाएंगे तो root चड़ जाएगा समझें उसी तरह से अधार बराबर पुछेगा तो क्या कर देंगे अधार को यही रहने देंगे लंब को east side लाएंगे तो माइनस में लंब का square हो जाएगा यानि कर्ण का square लिख देते हैं भाई साब करने इसको कर्ण का square minus में अधार है तो क्या लिखेंगे लंब का square यानि perpendicular का square इसी तरह से यह formula बनता है और इस पर कैसे यूज किया जाता है देखिए कैसे question पुछता है बहतरीन ढंग से उसको हम लोग समझ लेते हैं समझीए समझ में आये तो video like channel subscribe करना न भूलिएगा इसी आप लोग उतार लिजिएगा जरूर पीछे करके formula भी साथी साथ उतारिएगा देखिए कैसे question बनाते हैं हम लोग जैसे ये देदेगा एक समकोर तिरबोज है इसका नाम कुछ भी देदेगा ये 90 degree ये A है ये B है ये C है ये देदेगा जैसे 4 cm ये देदेगा 5 cm तब पुछेगा इसका अधार क्या होगा अधार पुछेगा है तो का करेंगे या तो कर्ण square बराबर लंब स्कूर पुछ अधार के अधार के सकूर ये formula चला लो या direct जो ये अधार बराबर फ मैनस में लंब स्कूर रूट के अंदर तो अधार बराबर यहां से निकल जाएगा रूट के अंदर देखिए कर्ण इसी formula की यूज़ कर रहे हैं कर्ण का square कर्ण क्या है 5 तो क्या कर लेंगे हम लोग 5 का square माइनस में लंब लंब 4 है तो 4 के square लिखेंगे 5 का square 25 और 4 के square सुलग अटाएंगे तो क्या बज़ जाएगा 9 9 के क्या निकलता है 3 इसी तरह से question हम लोग सुलग करते हैं triplet भी होता है triplet उसे करते हैं जो pythagorean triplet भी से बोला आता है जो pythagorean को लागू हो जिस पर जैसे ये 3, 4, 5 ये 4 निकल क्या है ना 3 तो 3, 4 और 5 ये का है triplet है समझें इसी में गुड़ा कर दिजिए 6, 8, 10 ये भी triplet बन गया मन करेगा 9, 3 से गुड़ा करो 3, 12, 15 9, 12, 15 ये भी का बन गया triplet ही बन गया समझें इसी तरह एक और question ये सब triplet बोलेंगी इसको triplet के मतलब जिन पर पाइथा गुरस प्रमें लागू कर जाए और सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है समकोर तिर्भुज में सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है आपको मालूम होनी चाहिए बड़ी भुजा के सामने वाली कोर बड़ी होती है और बड़ा कोर के सामने वाली भुजा बड़ा होता है तो समकोर तिर्भुज में सबसे बड़ी कोर क्या होता है 90 डिगरी होता एक नहीं तो बतलि ये बड़ी कोण के सामने वाली भुजा को कंड कहते हैं तो कंड हमारा क्या सबसे बड़ी भुजा नहीं होगा जब भी आपके आख से दिख जाए कि ट्रिपलेट लिखा हुआ है उसमें जो सबसे बड़ा होता है वही कर्ण होता है उसी के स्क्वार करते हैं और सेस दोनों के स्क्वार करके जोड़ देते हैं समझें? जैसे एक और समझें ये सपोस्ट डेट पाथ दे देगा ये दे देगा बारा हमसे पुछेगा ये निकाली कितना होगा तो हमसे देखो लंब दे दिया अधार दे दिया कर्ण पुछ रहा है तो मन पार ये कर्ण का फर्मूला क्या लिखवा है? डाइडेक्ट इसको भी लिख सकते हैं कर्ण के स्क्वार ब्राबर लंब स्क्वार प्लस अधार स्क्वार इसी से ये लिखे हुए हैं कर्ण बराबर, रूट के अंदर, लंब स्क्वार, प्लस अधार स्क्वार, लंब, लंब 5 है तो 5 का स्क्वार, अधार 12 है तो 12 का स्क्वार कर देने, तो यहाँ से कर्ण आएगा, 5 का स्क्वार 25, प्लस 12 का स्क्वार 144, रूट के अंदर 169, और 169 निकलता है किसका, 13 का, यानि ये कंड क्या आगया, 13, इससे भी हम लोग ट्रिपलेट बना सकते हैं, 5, 12, 13 एक ट्रिपलेट है, दूसे गुड़ा करके लिख दो, 10, 24 और 26, या भी ट्रिपलेट है, तीन से गुड़ा करके लिख लो, 15, 36, 49, या भी ट्रिपलेट है, इस तरह से ट्रिपलेट लिखाता है, इसको भी अगर इसको कंड मान करके ये दोनों के स्क्वार के योग करे तो वीडियो समझेंगे पाइथागोरास प्रमय है यह तो आपको यह वीडियो समझ में आया होगा तो आज हम लोग इस वीडियो को इतने आई तक लास्ट करते हैं आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए और कमेंट बॉक में जहिन टटा भाई भाई